बिना मेहनत आज हम ये chana chaat बनाकर तैयार करेंगे। इसमें ज़ीरो मेहनत लगती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटपटी होती है। हेलो दोस्तों, मैं हूँ सुकू और आपका बहुत बहुत स्वागत है suku ki Veg Thali में। तो इसे बनाने के लिए थोड़ी सी मैंने यहाँ पे सब्जियाँ ली है, जिसमें एक टमाटर, एक प्याज, आधे खीरे और एक उबले हुए आलू को मैंने लिया है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं इस तरीके से खीरे को काट रही हूँ। तो सभी सब्जियों को हमें बिल्कुल बारीक सा काट लेना है। तो इस तरीके से इसको बारीक सा हम काट लेंगे और आप चने के हिसाब से सब्जियों को ले सकते हैं। मैं बहुत थोड़े से चने में बना रही हूँ तो इसलिए मैंने थोड़े थोड़े सब्जियों को लिया है। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहें तो सब्जियों की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। आप क्या करेंगे कि इसके लिए थोड़ा एक मसाला तैयार करेंगे। तो मसाले को तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पे ये एक मिर्च, थोड़े से जीरे और थोड़े से धनिए के बीज को मैंने भून करके ले लिया है। इसको हमें बारीक सा कूट लेना है। अब यहाँ पे मैंने लिया है ये चना, जिसको कि मैंने उबाल करके और लिया है। इसको न, मैंने नमक डाल के और कुकर में उबाल दिया है दो से तीन सीटी और ये इस तरीके से एकदम बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। तो हमें बिल्कुल इसी तरीके से चने को सॉफ्ट करके लेना है। अब क्या करेंगे कि इसको हम डालेंगे एक मिक्सिंग बोल में इस तरीके से। आप चने को पाँच से छः घंटे फूलने के लिए डाल दीजिए। उसके बाद इसको कुकर में नमक डालकर उबाल लीजिए, बस ये तैयार हो जाएगा। इसके बाद हम इसमें प्याज डालेंगे, साथ ही हम इसमें खीरा डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें ये बारीक कटी हुई टमाटर को भी डाल देंगे। इसके बाद उबले हुए हम आलू डालेंगे इसमें, इसको भी मैंने इस तरीके से काट लिया है बारीक सा। इसके बाद इसमें धनिया की पत्ती डालेंगे बारीक कटी हुई। इसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ इमली का पल्प। तो यहाँ पे मैं दो से तीन चम्मच इसमें इमली का पल्प डालूँगी, जिससे कि ये बहुत ही खट्टा चटपटा सा बन के तैयार होगा। तो यहाँ पे मैंने इसमें तीन चम्मच इमली का पल्प डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे ये आधा नींबू निचोड़ करके। तो इस तरीके से मैंने इसमें नींबू नींबू भी निचोड़ लिया है। अब हम इसमें डालेंगे ये मिर्च। तो यहाँ पे मैं एक मिर्च को बारीक काट करके डाल रही हूँ। आप चाहें तो तीखा ज़्यादा पसंद हो तो आप और मिर्च इसमें डाल सकते हैं। इसके बाद जो हमने मसाले को भून करके रखा था ना, उसको हम कूट करके इसमें डालेंगे। तो यहाँ पे मैं एक चम्मच डाल रही हूँ। उसके बाद सादा नमक, काला नमक, नमक आप स्वाद के अनुसार रखें। इसके बाद इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। जब तक मैं मिक्स कर रही हूँ, आप बताइए कि आप किस सिटी से मेरी वीडियो को देख रहे हैं, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और इस तरीके से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मिक्स करने के बाद हमारी ये चटपटी सी चाट बन के तैयार हो गई है बिल्कुल खाने के लिए। तो अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली को शेयर कीजिएगा और बारिश में इस चटपटे चाट का मज़ा लीजिएगा। और फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कीजिएगा और यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलती हूँ एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए चाट का मज़ा लीजिए। धन्यवाद।